हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम समझेंगे कहानी लेखन क्या होता है, यानी स्टोरी राइटिंग। बच्चों, कहानियाँ तो सबको पसंद है, आपको भी, मुझे भी, सबको। तो कहानी सुनना हमें बचपन से ही अच्छा लगता है। कहानी की समझ हमें होनी चाहिए, कहानी कैसे लिखी जाती है। कहानी हमेशा बच्चों सरल लिखी जानी चाहिए, उसमें शब्दों का चयन भी सरलता से होना चाहिए। तो चलिए कुछ कहानियों को हम पढ़ के समझते हैं कि कहानी कैसे लिखी जाती है। हमारी पहली कहानी है कौवा और लोमड़ी। तो समझेंगे इस कहानी को कैसे लिखेंगे। एक बार एक कौवे को कहीं से एक रोटी का टुकड़ा मिला। वह उसे लेकर एक पेड़ की शाखा पर जा बैठा। इतने में वहाँ एक भूखी लोमड़ी आ गई। उसने कौवे से रोटी का टुकड़ा लेना चाहा। वह बहुत चालाक थी। वह कहने लगी, कौवे भैया, तुम्हारा स्वर बहुत मीठा है, क्या तुम एक गाना नहीं सुनाओगे? कौवा अपनी प्रशंसा सुनकर बड़ा खुश हुआ। उसने गाने के लिए जैसे ही मुंह खोला, उसका रोटी का टुकड़ा नीचे गिर गया। चालाक लोमड़ी ने उसे उठाकर खा लिया और भाग गई। कहानी के अंत में शिक्षा अवश्य लिखें। जैसे इस कहानी की शिक्षा में क्या मिलती है? झूठी प्रशंसा करने वालों से सावधान रहो। चलिए अगली कहानी की ओर बढ़ते हैं और हमारा विषय है कुत्ता और मांस का टुकड़ा। एक बार एक कुत्ता भूखा था। भोजन की तलाश में वह इधर-उधर घूम रहा था। वहां उसे एक रोटी का टुकड़ा मिला। उसने टुकड़े को मुंह में दबा लिया। वह उसे लेकर चला गया और वहां रास्ते में उसे एक पुल मिला। वह उस पुल के किनारे बैठ गया। पुल के नीचे स्थिर पानी जमा था। पानी में कुत्ते ने अपनी परछाई देखी। उसे लगा कि दूसरा कुत्ता भी मुंह में रोटी का टुकड़ा लिए हुए है। वह कुत्ता पानी की परछाई वाले कुत्ते पर भौंकने लगा। उसके मुंह से रोटी का टुकड़ा पानी में गिर गया। कुत्ता देखता ही रह गया और अंत में उसे भूखा रहना पड़ा। अब शिक्षा क्या लिखेंगे इसके लिए? लालच बुरी बला है। अब एक और कहानी को समझेंगे। विषय है हमारा सोने का अंडा देने वाली मुर्गी।
तो कहानी कैसे शुरू करेंगे हम, इसे समझते हैं। किसी गाँव में एक गरीब किसान रहता था। उसने बाजार से एक मुर्गी खरीदी। वह मुर्गी प्रतिदिन एक सोने का अंडा देती थी। सोने के अंडे बेचकर किसान जल्दी ही धनी हो गया। किसान के मन में लालच आ गया। वह बहुत बड़ा धनवान बनना चाहता था। उसने मुर्गी को मारकर उसके पेट से सारे अंडे निकालने का निश्चय किया। उसने मुर्गी को मार डाला, मगर उसके पेट में एक भी अंडा नहीं था। किसान दुखी और निराश हो गया। वह पछताने लगा। उसकी प्रतिदिन की कमाई भी बंद हो गई। इसलिए कहा जाता है कि लालच बुरी बला है। अब शिक्षा लिखेंगे हम, कभी भी लालच नहीं करनी चाहिए। अगला विषय को समझते हैं हम। अगले विषय पर हमने कहानी लिखनी है, हाथी और दर्जी। किसी गाँव में एक हाथी रहता था। एक दर्जी उसका दोस्त बन गया। हाथी हर रोज नदी में नहाने जाता था। जब वह दर्जी की दुकान से होकर गुजरता था तो दर्जी उसे कुछ खाने के लिए देता था। एक दिन दर्जी गुस्से में था। जब हाथी उसकी दुकान पर आया तो उसने हाथी की सूंड में सुई चुभा दी। हाथी को बहुत दर्द हुआ, पर वह चुपचाप वहां से चला गया। हाथी ने नदी में स्नान किया और अपनी सूंड में गंदा पानी भर लिया। फिर वह दर्जी की दुकान पर आया। हाथी ने सूंड में भरा गंदा पानी दर्जी के दुकान में रखे कपड़ों पर फेंक दिया। उसके सारे कपड़े खराब हो गए। दर्जी को अपने बुरे व्यवहार पर पछतावा होने लगा। इसके बाद हम इस कहानी की शिक्षा लिखेंगे। कभी किसी को परेशान नहीं करना चाहिए। अब हमारी अगली कहानी का विषय है झूठ बोलने का फल। गडरिये का एक लड़का भेड़ चराने जाता था। उसे झूठ बोलने की आदत थी। एक दिन वह भेड़ चराने जंगल में गया। उसने झूठ मूठ चिल्लाना शुरू कर दिया। दौड़ो बचाओ, भेड़िया आ गया। उसकी आवाज़ सुनकर गाँव वाले दौड़ कर आए तो देखा लड़का मजे लेकर हंस रहा था। कुछ दिनों बाद गडरिये का लड़का फिर से चिल्लाया, दौड़ो भाइयों, भेड़िया आ गया। लोग उसकी पुकार सुनकर दौड़े। लड़का लोगों को देखकर हंसने लगा। गाँव के लोग उसके झूठ बोलने की आदत से बहुत दुखी थे।
एक दिन भेड़ चढ़ाते समय सचमुच भेड़िया वहाँ आ गया। बालक लोगों को सहायता के लिए बार बार आवाज़ देने लगा, परंतु इस बार कोई नहीं आया। गाँव वाले ने समझा कि लड़का फिर से मज़ाक कर रहा है। भेड़िया कई भेड़ मारकर खा गया। वह लड़का अब पछताने लगा। इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है? शिक्षा लिखेंगे, हमें कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए। हमारी अगली कहानी का विषय है बूढ़ा माली। फारसी देश का एक बादशाह बहुत दानी था। एक दिन वह घूमने निकला। उसने देखा कि एक बगीचे में एक बूढ़ा माली अखरोट के पेड़ लगा रहा है। बादशाह उस बगीचे में गया। उसने माली से पूछा, क्या यह तुम्हारा ही बगीचा है? माली ने कहा, यह बगीचा मेरे ही बाप दादों ने लगाया है। बादशाह ने पूछा, तुम अखरोट के पेड़ लगा रहे हो? क्या इनका फल खाने के लिए तुम जीवित रहोगे? अखरोट का पेड़ लगाने के लिए 20 साल बाद फल देता है। माली यह बात जानता था। उसने कहा, मैं अब तक दूसरों के लगाए पेड़ों के बहुत फल खा चुका हूँ, इसलिए मुझे भी दूसरों के लिए पेड़ लगाने चाहिए। बादशाह माली के उत्तर से बहुत प्रसन्न हुआ। उसने माली को इनाम में दो अशर्फियाँ दी। तो देखा कितनी अच्छी कहानी थी। अब इसकी शिक्षा लिखेंगे हम। हमें दूसरों की भलाई के लिए भी कार्य करना चाहिए। हमारी अगली कहानी का विषय है सारस और सियार। एक सारस था, उसकी सियार से दोस्ती थी। एक दिन सारस ने दोस्ती बढ़ाने के लिए सियार को भोज पर अपने घर बुलाया। सियार ने भोज पर जाना स्वीकार कर लिया। सारस ने खीर पका दी। खीर को उसने दो सुराहियों में परोस दिया। सारस ने अपनी लंबी चोंच से खीर खा ली, मगर सियार सुराही में मुँह डालकर ही नहीं खा सका। सियार बहुत दुखी हुआ, उसे गुस्सा भी आया, लेकिन उसने सारस को कुछ पता नहीं चलने दिया। कुछ दिन बाद सियार ने भी सारस को भोज पर बुलाया। सारस सियार के घर आया। सियार ने दो थालियों में खीर परोस दिया। थाली में सियार ने खीर खा लिया, मगर सारस अपनी लंबी चोंच के कारण खीर नहीं खा सका। सारस से सियार ने बदला चुका लिया। तो इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है? जैसे को तैसा।
एक और विषय पर हम कहानी को समझते हैं। हमारा कहानी का विषय है, बुद्धि ही बल है। प्राचीन समय की बात है। एक वृक्ष पर एक कौवे का जोड़ा रहता था। घोंसले में कौवा अपने परिवार के साथ खुशी से रहता था। एक दिन एक सर्प ने वहाँ आकर उनके बच्चे को खा लिया। कौवा अपने बच्चे को सर्प द्वारा खाया हुआ देखकर बेहद दुखी हुआ। नर कौवा सर्प के पास गया और बोला, हे सर्प देवता, हम आपके पड़ोसी हैं। पड़ोसी तो एक दूसरे के सुख दुख के दोस्त होते हैं। आपने तो अपने पड़ोसी को भी नहीं छोड़ा। कौवे के मुँह से यह बातें सुनकर सर्प को गुस्सा आ गया। वह क्रोध में भरकर फुफकारने लगा। यह देखकर कौवा वहाँ से तत्काल उड़ गया, यानी तुरंत उड़ गया। कौवे ने सोचा कि यह अब हमारा हित सोचने वाला नहीं है। सर्प अब हमारा शत्रु बन गया है। वे सर्प को समाप्त करने की बात सोचने लगे। उन्हें सर्प को समाप्त करने का एक उपाय सूझा। कौवा वृक्ष से उड़ा और पास के एक तालाब के किनारे वृक्ष पर जा बैठा। उस तालाब के किनारे राजकुमार स्नान कर रहा था। उसने अपने गले से सोने का हार उतारकर कपड़ों के ऊपर रख दिया। कौवे ने उस हार को उठा लिया और सर्प के बिल के मुँह पर लाकर रख दिया। राजकुमार के सैनिकों ने यह सब देखा, वे कौवे के पीछे पीछे दौड़कर उस वृक्ष के पास जा पहुँचे। उन्होंने हार को वृक्ष के ऊपर लटके हुए देखा। उनमें से दो तीन सैनिक वृक्ष पर चढ़ गए। वह जैसे ही हार को उठाने लगे, पास में सर्प को बैठे हुए देखा। सैनिकों ने झट से तलवार से सर्प के टुकड़े टुकड़े कर दिए। कौवे ने अपने बुद्धि बल से सर्प जैसे शत्रु को मरवा दिया। अब हम शिक्षा लिखेंगे। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? मुसीबत के समय बुद्धि से काम लेना चाहिए। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों, कहानी के लेखन के विषय में आप जान गए होंगे और हमने कितनी सारी कहानियाँ पढ़ी है, इसके बारे में भी आप समझ गए होंगे। अब आप कहानी लेखन का अभ्यास स्वयं कीजिए।